दर्द हो रहा है यार कि ये साला पेड़
इस पर ध्यान नहीं है टूट जाएगा।
तीन चार महीने में काफ़ी।
तनिष्क ज्वेलर्स Ajmer पहले से भी बेहतर सेफ्टी के गोल्ड स्टैंडर्ड्स के साथ तैयार हैं आपके आगमन के लिए। सुंदर आभूषण और बेहतरीन कलेक्शन के लिए आज ही अपॉइंटमेंट बुक करें। Visit Tanishq jewellers, India motor circle, Ajmer.
जैसा कि शैलेश भाई ने बताया, स्मार्ट सिटी का प्रोजेक्ट है और बहुत खुशी की बात है कि Ajmer में डेवलपमेंट हो रहा है। स्मार्ट सिटी का जो प्रोजेक्ट है उसमें स्विमिंग पूल को बड़ा कर रहे हैं और साथ में मल्टी जिम और उसकी भी बात हो रही है जिसमें हॉल बनेंगे और दूसरे इंडोर गेम्स के लिए अच्छी व्यवस्था करवा रही है गवर्नमेंट। बहुत ही खुशी की बात है Ajmer वासियों के लिए। लेकिन एक जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है यहाँ आज़ाद पार्क में कम से कम 200-250 पेड़ हैं, नीम है, खजूर है और काफ़ी अच्छे पेड़ हैं। उन पेड़ों का मतलब हाँ, ये हमारा दुर्भाग्य ही कहेंगे कि उन पेड़ों में से ज़्यादातर पेड़ इस उसमें चपेट में आने वाले हैं। हमने कोशिश की थी हमारी टीम के साथ संडे को कुछ पेड़ों को, करीब 25 से 30 पेड़ों को हमने शिफ्ट किया, जिसमें छोटे बड़े सभी तरह के पेड़ हैं। बट अब आज की जो समस्या है उनको ना तो पानी दिया जा रहा है ना रख रखाव हो रहा है, क्योंकि ये काम अभी चल रहा है तो उसमें जो मलबा है उसके अंदर भी कुछ पेड़ दब जाएंगे। तो मेरी प्रशासन से ये प्रार्थना है, रिक्वेस्ट है कि आप ध्यान रखें। और दूसरा, उसके अलावा भी नगर निगम और कुछ मंत्री जो हमारे महानुभाव हैं इसके Ajmer के, ध्यान रखते हैं, उन्होंने काफ़ी कुछ यहाँ वृक्षारोपण किया है। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि उन पेड़ों को भी बचाया जाए और बाकी ये जो बड़े पेड़ हैं नीम के, खजूर के, इनको भी अगर एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरित किया जाए, टीम हमारे से जो व्यवस्था हम जो सपोर्ट कर पाएंगे हम तैयार हैं, पूरी टीम के साथ 20 लोग हम तैयार हैं। मेरी प्रार्थना है कि इन पेड़ों का ध्यान रख के इनको दूसरी जगह शिफ्ट किया जाए।
अभी क्या हालत होगी इनकी? सब सूख गए।
अभी तो बहुत बुरी हालत है, सब सूख रहे हैं, कोई ध्यान देने वाला नहीं, ना पानी की व्यवस्था है, ना मलबा जो स्मार्ट सिटी का प्रोजेक्ट है उसमें दबने वाले हैं। काफ़ी कुछ पेड़ तो दब चुके हैं, अगर टाइम पे ध्यान नहीं दिया तो ये बचे हुए पेड़ भी ख़त्म हो जाएंगे। प्रदीप वर्मा।
Ajmer शहर के अंदर दो प्रख्यात हमारे देखो गार्डन हुआ करते थे, जिसमें एक सुभाष उद्यान और एक आज़ाद पार्क। लोग सुबह शाम घूमने आते थे। सुभाष उद्यान को तो उन लोगों ने बेच दिया, मतलब निविदा पे दे दिया, टेंडर पे दे दिया, तो आम पब्लिक जा ही नहीं सकती। आज़ाद पार्क जहाँ पे खेल कूद या धार्मिक आयोजन कोई भी होता था, यहीं आज़ाद पार्क के अंदर हुआ करता था, मेले प्रदर्शनी जो लगते थे। परंतु दुर्भाग्य की बात है, प्रशासन ने इसमें स्मार्ट सिटी के अंदर करोड़ों रुपये का काम करा रहे हैं। अच्छी बात है, कराइए आप, शहर को कुछ नया दोगे। परंतु यहाँ पे जो पेड़ लग रहे थे, बड़े बड़े पेड़ थे, उसको लेकर हमने पंद्रह बीस दिन पहले भी एक आंदोलन किया था, तो उसमें बात भी चलाई थी, आयुक्त महोदय से बात भी हुई थी, तो वो पेड़ यहाँ लगाए गए। परंतु रख रखाव के अभाव के अंदर आप देख लीजिए, पेड़ वहाँ से तो यहाँ आ गए। हमारे मित्र प्रदीप जी ने अपनी टीम के साथ यहाँ मेहनत करके जेसीबी से यहाँ पेड़ तो लगवा दिए, परंतु पानी की कोई व्यवस्था नहीं है। कम से कम पचास तो छोटे पेड़ और बड़े पेड़ कम से कम दस बड़े पेड़ हैं जो इतने छायादार हैं, इसमें कम से कम सौ आदमी एक पेड़ के नीचे बैठ सकता है। आप इसे देखो, पूरे के पूरे ख़राब हो गए हैं। तो मेरा आदरणीय आयुक्त महोदय से उपायुक्त महोदय से, जिलाधीश महोदय से ये निवेदन है, कृपा करके अपन लाखों करोड़ों रुपया गवर्नमेंट हर साल खर्च करती है कि वृक्ष लगाओ, इंद्र बुलाओ, हरियाली लाओ और इसके लिए पर्यावरण के लिए, परंतु आप पेड़ों की हालत देख लो तो इनकी रखरखाव की व्यवस्था करें प्रशासन और कलेक्टर महोदय इनके ऊपर, नगर निगम आयुक्त महोदय इसके ऊपर पानी की व्यवस्था करें, साथ संवार की व्यवस्था करें, माली जो है उसकी जिम्मेदारी लगावे, गार्ड की जिम्मेदारी लगाए कि हर पेड़ को रोजाना पानी मिलना चाहिए, पेड़ छोटे से बड़े होने चाहिए। उसको लेकर के हमने आज अभी बात करी है और अभी आगे देखते हैं कि आयुक्त महोदय से ही बात करता हूँ मैं इस बार।
पेड़ को निकालने की और मशीन से शिफ्ट करने की मांग भी करोगे करोगे?
बिल्कुल अच्छे से इसकी सुरक्षा होनी चाहिए, पेड़ों को वहाँ से व्यवस्थित ढंग से निकालें। पुरानी जगह अभी भी तीन चार पेड़ लगे हुए हैं बड़े बड़े, उनको अच्छे से निकालें, उनको यहाँ लगावें और उसकी देखभाल करें, रख रखाव करें, उसको लेकर हम बात करेंगे आयुक्त महोदय से।
किस चीज़ का प्रोजेक्ट है वैसा क्या चल रहा है यहाँ पे?
यहाँ पे स्मार्ट सिटी के अंदर ये बना रहे हैं, नया स्विमिंग पूल बन रहा है, जिम बन रहा है और भी कई चीज़ें बन रही है, पार्किंग वार्किंग बन रही है, उसको लेकर करोड़ों रुपया खर्च हो रहा है। तो उसको ये है कि हमारा तो ये है कि पेड़ों की व्यवस्था की जाए। आप पचास पेड़ देख लो, वहाँ छोटे छोटे पेड़ हैं, वो सूख गए बिल्कुल ही, पानी नहीं मिला उनको। और यहाँ पे देख लो बड़े बड़े पेड़, छायादार पेड़, ये भी सूख गए बिल्कुल।
आपका नाम?
शैलेश गुप्ता, अध्यक्ष मानव अधिकार।